इतने सारे लोग हैं, वृंदावन जाते हैं, अयोध्या जाते हैं, द्वारिका जाते हैं, नाथद्वारा जाते हैं, डाकोर जाते हैं। इतने मंदिर हैं हमारे भारत में कि कोई कमी नहीं है। हनुमान जी के भी मंदिर शनिवार शनिवार को इतनी भीड़ होती है, माता जी के मंदिरों में भी इतनी भीड़ होती है। मुझे आज तक करोड़ों लोगों में ऐसा कोई व्यक्ति दिखाओ कि मूर्ति में से भगवान प्रकट हुआ हो और कहा हो कि हाँ मैं तुझ पर बहुत प्रसन्न हूँ, मांगो क्या चाहिए। मीराबाई होगी एकाध, एकाध जो समा गई उसमें। बाकी इतने लोग, इतने महापुरुष, इतने भक्त आपको ऐसे मिलेंगे जिनको मूर्ति में से नहीं, पर जहां वो रहते हैं वहां उनको दर्शन देने के लिए भगवान चलकर आए। ऐसे हजारों नहीं करोड़ों लोग हैं, उन्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ी है, ईश्वर को आने की जरूरत पड़ी है। क्यों? क्योंकि उन्होंने परमात्मा का दिल जीता है। मंदिर जाने वालों को अगर वहां भगवान के दर्शन होते होते तो फिर तो उसे मंदिर जाने की जरूरत ही नहीं है, हो गए दर्शन उसको। तो किसी एक मूर्ति में भगवान नहीं मिलते हैं, ये बात पक्की है। हिंदू 24 एकादशियां रखता है, मुसलमान रोजा रखता है, ठीक है। हिंदू भगवान को राम के मंदिर में खोजता है तो मुसलमान रहीम के मंदिर में खोजता है। किसी का सूर्य पूरब में उगता है तो किसी का सूर्य पश्चिम में उगता है। इतने सारे लोग कोई गिरजाघर जाते हैं तो कोई मंदिर जाते हैं, मत्था करोड़ों लोग टेकते हैं, पर एक ने भी आज तक गिरजाघर से, मंदिर से या चर्च से भगवान को पैदा होते हुए देखा, भगवान को प्रकट होते हुए देखा? जिसने भी देखा है अपने दिल में देखा है। आज तक जिसने भी देखा अपने दिल में देखा है। बाकी तो 24 एकादशियां हिंदू भी रखता है, 300 रोजा मुसलमान रखता है। क्या होता है? तो ये जगत जो है परमात्मा का ही प्रतिस्वरूप है। ये समझकर जिस दिन हम चल पाएंगे उस दिन ही हम वास्तविक जीवन जी पाएंगे। तब तक तो हम राग द्वेष में उलझे हुए एक छोटे से जीव हैं जिन्होंने हम अपनी दुनिया को बहुत संकीर्ण बना दिया है, जिन्होंने ये सोच लिया है कि बस भगवान मंदिर में है और कहीं नहीं।
क्या आप सब यहाँ बैठे हो तो आप भगवान नहीं हो? अगर भगवान की परमात्मा की सत्ता नहीं होती तो आप में बैठने की सत्ता कहाँ से आती? क्या हम बैठे हैं, हम भगवान नहीं हैं? हाँ हम हैं, पर हम आपको कहेंगे कि आपका पड़ोसी भगवान है, आप कहोगे नहीं उसमें नहीं है। क्यों नहीं है? उसमें भी है। तो हाँ, हम जब किसी किसी को ऐसा कहते हैं तो वो कहते हैं कि हाँ सज्जन पुरुषों में, जैसे मुझे आप में तो भगवान दिखता है पर मेरी माँ में नहीं दिखता। मेरी माँ बहुत बोलती है। आप में तो दिखता है पर मेरी सास में बिल्कुल नहीं दिखता। क्यों नहीं दिखता? क्योंकि वो बहुत बोलती है, बहुत टोकती है, बहुत निंदा करती है, बहुत ऐसे। तो मुझे ये बताओ कि किसी माँ बाप के लाडले बेटे होते हैं, आपका ही दो बेटे हों और एक बहुत लाडला हो और एक बहुत ही स्ट्रिक्ट ढंग से पाला हुआ हो, तो वो लाडला बेटा आपको सामने जवाब नहीं देता? देता है कि नहीं देता? तो अगर उसके प्रति प्रीति हो सकती है तो सास के प्रति क्यों नहीं? अपनत्व नहीं है ना, वहां अपनापन नहीं है ना, इसलिए। अपना बेटा अगर माँ को वृद्धाश्रम में भी छोड़ के आता है तो भी वो उसको कवर करते थकती नहीं है। बेचारे अभी शिफ्ट हो रहे थे ना, बेचारे शिफ्ट हो रहे थे ना, कहीं और जा रहे थे, इसीलिए वो दोनों ही जॉब वाले हैं, तो फिर हमारा कौन करता ना, इसीलिए हमने ही कहा कि हमको वृद्धाश्रम छोड़ाओ। क्यों? अपना बेटा है, लाडला था, वो भी बिगड़ गया है, पर वो अपना है तो वहां है ना कवर होता है सब। सास ससुर माँ बाप, उनके लिए अपनत्व नहीं है तो वो बुरे लगते हैं। बोलो है कि नहीं ऐसा? तो अगर कोई बुरा चलता है ना और अगर निंदा करता है तो सोच लो ये भी मेरे भगवान के लाडले बेटे बिगड़ गए हैं, <laughs> इनको चलाओ, भगवान ने बिगाड़ रखा है इनको, लाडले बेटे। तो आपकी सोच है, आप क्या सोचकर व्यवहार करते हैं वो आप पर निर्भर करता है। पर मेरा मानना है कि अगर परमात्मा की प्रियता प्राप्त करनी है तो परमात्मा का जगत समझकर उन सब के साथ प्रियता के साथ बर्ताव करें तो ईश्वर की प्रसन्नता अपने आप मिलती है। जैसे एक पत्नी अपने पति के रिश्तेदारों के साथ व्यवहार करती है, ऐसे ही हमें जगत के लोगों के साथ और जगत के साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए, क्योंकि वो हमारा प्रियतम है, हम उसी के नाते सबसे चलते हैं।